नमस्कार दोस्तों, Rekha Das channel में आप सभी का स्वागत है। आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ मसूर दाल और अंडे से बने बहुत ही टेस्टी एक रेसिपी शेयर करूँगी। इस दाल से आप रोटी, चावल कुछ भी खा सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। तो आज की रेसिपी के लिए लिया मैंने यहाँ पे एक कप मसूर दाल। दाल को अच्छे से तीन से चार बार साफ पानी से धोया और उसके बाद मैंने दस मिनट के लिए दाल को भिगो के रखा था। दाल को भिगोने से हमारा दाल बहुत ही जल्दी सॉफ्ट हो जाते हैं पकाने के टाइम। तो चलिए शुरू करते हैं। दाल आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से कम या ज़्यादा कर लीजिएगा। अब हम यहाँ पे ले लेंगे एक मीडियम साइज़ के आलू को इस तरीके से पतले स्लाइस में काट के। देखिए, बहुत ही पतले मैंने यहाँ पे काट लिया है और एक आलू है यहाँ पे। साथ ही हम डालेंगे एक मीडियम साइज़ के प्याज को पतले स्लाइस में काट के और डालेंगे हम यहाँ पे एक मीडियम साइज़ के टमाटर को ऐसे लंबाई में काट के। साथ ही हम डालेंगे कुछ ड्राई मसाले और उससे पहले मैं डाल दूँगी यहाँ पे दो हरी मिर्च, दो टुकड़ा करके। नमक डालेंगे हम आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच कश्मीरी रेड चिली पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर। साथ ही हम डालेंगे एक चम्मच तेल, सिर्फ एक ही चम्मच हम डालेंगे। अब हम अच्छे से टाइट हाथों से दाल को मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स, एक बार आप इस तरीके से दाल बना के ज़रूर देखिएगा, खाने में आपको बहुत ही टेस्टी लगेगा। दाल को भिगोने की वजह से बहुत ही जल्दी हमारा दाल बन भी जाएगा। तो एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। देखिए, टाइट हाथों से हमें मिक्स कर लेना है। अच्छे से मैंने मसाले और सभी चीज़ों को मिक्स कर लिया है। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की ओर। अब हम कढ़ाई में ले लेंगे तीन चम्मच तेल। तेल जैसे ही गर्म हो जाए हम डालेंगे दो सूखी लाल मिर्च। गैस का फ्लेम बिल्कुल लो पे रहेगा और डाल देंगे हम यहाँ पे एक चम्मच कलौंजी। पहले हम फ्राई कर लेंगे। कलौंजी जैसे ही फ्राई हो जाए हम डालेंगे चार से पाँच लहसुन को ग्रेट करके। हल्का बस लहसुन का कलर हम चेंज कर लेंगे। जैसे ही लहसुन फ्राई हो जाए हम डाल देंगे यहाँ पे दाल। गैस का फ्लेम हम मीडियम करके पहले तीन से चार मिनट अच्छे से दाल को भूनेंगे। तो गैस का फ्लेम हम मीडियम कर देंगे और बीच बीच में चलाते हुए हम तीन से चार मिनट अच्छे से भून लेंगे।
एक बार आप इस तरीके से दाल बना के खाएँगे ना, आप बाकी सभी तरीके दाल बनाने का छोड़ ही देंगे, इतना ये टेस्टी बन के तैयार होता है। तो देखिए, तीन से चार मिनट मैंने दाल को अच्छे से मीडियम फ्लेम में भून लिया है। अब हम डालेंगे यहाँ पे दो कप गर्म पानी। ठंडा पानी नहीं डालेंगे, गर्म पानी डालेंगे ताकि दाल हमारा जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। पानी हम उतना ही डालेंगे जितने में दाल हमारा अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो मैंने यहाँ पे दो कप पानी डाला है। एक बार हम मिक्स करेंगे और गैस का फ्लेम मीडियम करके हम ढक देंगे सात से आठ मिनट के लिए। तब तक दाल हमारा अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा। तो पैन को कवर कर देंगे हम और गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे। पाँच छः मिनट हो गए और दाल हमारा अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। एक बार हम चेक कर लेंगे और आलू भी पूरी तरीके से सॉफ्ट हो गया है। अब हम डाल देंगे यहाँ पे जो हमने अंडे की भुर्जी तैयार किए थे। गैस का फ्लेम बिल्कुल अभी हम लो पे रखेंगे। आधा चम्मच डालेंगे गरम मसाला, साथ ही हम डालेंगे कटा हुआ हरा धनिया और डालेंगे हम एक चम्मच बटर। आप बटर की जगह यहाँ पे घी भी डाल सकते हो, सिर्फ एक ही चम्मच डालेंगे। अगर आपको घी या बटर डालना पसंद ना हो तब आप स्किप कर सकते हो। बस सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद गैस का फ्लेम मीडियम करके सिर्फ दो मिनट के लिए दाल को और पका लेंगे हम। दाल पूरी तरीके से सॉफ्ट हो चुका है। मुझे थोड़ा सा नमक यहाँ पे कम लग रहा है तो मैं नमक डाल दूंगी और नमक आप चेक कर लीजिएगा, अगर कम लगे तो आप इस टाइम डाल सकते हो। बस अच्छे से हम मिक्स करके गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। और जब तक आप एक बार इस तरीके से दाल को बना के नहीं खाएंगे आपको पता भी नहीं चलेगा ये कितना टेस्टी बन के तैयार हुआ है। और देखिए टमाटर प्याज पूरी तरीके से हमारा यहाँ पे सॉफ्ट हो चुका है। तो गैस का फ्लेम हम बंद कर देंगे और दाल को हम सर्व कर लेंगे एक बाउल में। तो फ्रेंड्स, आज की रेसिपी आप एक बार बनाइए, खाइए, फिर मुझे बताइए कि कैसा लगा आप लोगों को। रेसिपी बनाने के बाद थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और दोस्तों के साथ रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा। तो नई रेसिपी के साथ हम फिर से मिलेंगे, तब तक अपना ख्याल रखिएगा और चेहरे पर हमेशा स्माइल रखिएगा।